तो दोस्तों, एक समय था जब भारत के द्वारा सबसे अधिक मात्रा में हथियारों को रशिया से परचेस किया जाता था। और दोस्तों, बीते कुछ सालों में भारत की तरफ़ से रशिया से खरीदे जाने वाले हथियारों के संख्या को काफ़ी कम किया गया है। हालाँकि अभी भी हथियारों को खरीदने के मामले में भारत के लिस्ट में रशिया का नाम सबसे ऊपर है, लेकिन बीते कुछ सालों में भारत की तरफ़ से अपने हथियारों के ज़्यादातर जरूरतों को अपने खुद के स्वदेशी हथियारों के द्वारा जहाँ पे पूरा किया गया है तो वहीं पे काफ़ी बड़े मात्रा में हथियारों को वेस्टर्न देशों से भी परचेस किया गया है। पर दोस्तों, रशियन हथियारों को ना खरीदना तो एक अलग बात था, लेकिन अब भारत ऐसे हथियारों को वेस्टर्न देशों से खरीद रहा है जो कि रशिया के सबमरीनों को परेशान करता है। बेसिकली दोस्तों, अब रशियन सबमरीनों को परेशान करने वाला या रशियन सबमरीनों को डुबा सकने वाले Missile अब इंडियन नेवी के पास होगा और वो भी इंडियन नेवी के आने वाले समय के carrier based multi role fighter aircraft में। दोस्तों, मैं यहाँ पे जिस एयरक्राफ्ट का ज़िक्र कर रहा हूँ, वो असल में इंडियन नेवी के द्वारा फ्रांस के डेसॉल्ट एविएशन से खरीदे जाने वाले rafale M एयरक्राफ्ट है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि रशिया को ब्लैक सी में नाको चने चबाने वाले Missile मतलब scalp missile जिसे कि Storm Shadow भी कहा जाता है, वो अब इन rafale M एयरक्राफ्टों में होगा। अब दोस्तों, ये जो Missile है, इसे दो अलग अलग देशों में दो अलग अलग नाम से पहचाना जाता है। फ्रांस में जहाँ पे इसे scalp missile कहा जाता है तो वहीं पे ब्रिटेन में इसे Storm Shadow Missile कहा जाता है। असल में दोस्तों, ये जो Missile है, ये यूरोपियन मल्टीनेशनल कंपनी MBDA के तरफ़ से बनाया गया है और ये Missile एक एयर लॉन्च cruise missile है, जिसका इस्तेमाल लैंड अटैक, एंटी शिप और एंटी Submarine तीनों रोल के लिए किया जा सकता है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये वही Missile है जो कि Black Sea Fleet में रशिया को एक महत्वपूर्ण झटका देते हुए एक Russian Submarine को डुबाया था। और रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन नेवी के लिए जो 26 rafale M एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है, उन एयरक्राफ्टों में ये Missile प्रमुख हथियार होगा। दोस्तों, फ़िलहाल मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि भारत और फ्रांस के बीच में rafale M एयरक्राफ्टों को लेकर एक तरफ़ जहाँ पे नेगोशिएशन हो रहा है तो वहीं पे rafale M एयरक्राफ्टों में मीटियोर और स्कैल्प जैसे मिसाइलों को लगाने को लेकर भी नेगोशिएशन चल रहा है। और शायद ये जो नेगोशिएशन है, ये आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर समाप्त हो जाए और भारत को एक बहुत बड़ा खुशखबरी मिले। अब दोस्तों एमबीडीए कंपनी की तरफ़ से भी एक तरीके से ये कंफर्म किया जा रहा है कि इंडियन नेवी के बेड़े में भी scalp missile होगा। हालाँकि दोस्तों, इन मिसाइलों का ऑफ़र फ्रांस के तरफ़ से स्कॉर्पियन क्लास Submarine मतलब कलवेरी क्लास के सबमरीनों के लिए भी किया गया है और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक शायद भारत के कलवेरी क्लास Submarine में भी scalp missile के नेवल वर्जन मतलब submarine launch cruise missile version हो। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि इंडियन नेवी के द्वारा जो 26 rafale M एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा रहा है, असल में इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल इंडियन नेवी की इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब आईएनएस विक्रांत में और आईएनएस विक्रमादित्य दोनों में ही होगा और साथ ही साथ इसके पैरेलली इंडियन नेवी के पुराने मिग 29 के एयरक्राफ्ट भी ऑपरेट होगा ताकि दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर ही पर्याप्त मात्रा में कैरियर बेस्ड एयरक्राफ्टों को डिप्लॉय किया जा सके। हालाँकि आने वाले समय में मिग 29 एयरक्राफ्टों को India के स्वदेशी twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के द्वारा रिप्लेस किया जाएगा।
अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में जो राफेल एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा रहा है, फिलहाल उन एयरक्राफ्टों के भी प्रमुख हथियार के रूप में स्कैल्प का इस्तेमाल किया जा रहा है और इन्हीं कारणों के वजह से भी इंडियन नेवी स्कैल्प मिसाइलों को लेकर इंटरेस्टेड है। और जब rafale M एयरक्राफ्टों को लेकर भारत में टेस्टिंग चल रहा था और फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के द्वारा अपने एयरक्राफ्टों को एफ एटीन एयरक्राफ्टों के सामने उतारा गया था, तब भी रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि स्कैल्प मिसाइलों को लगा के एयरक्राफ्टों के तरफ से टेक ऑफ और लैंडिंग किया गया था, जो कि भारत के एक रिक्वायरमेंट है। और दोस्तों, इस रिक्वायरमेंट के अंतर्गत ही स्कैल्प मिसाइलों को खरीदा जा रहा है। हालांकि rafale M एयरक्राफ्टों के अगर पेलोड को देखा जाए तो ये काफी रेस्ट्रिक्टेड है, क्योंकि ये कैरियर बेस्ड एयरक्राफ्ट है, लेकिन फिर भी एक scalp Missile को लेके तो आसानी से rafale M एयरक्राफ्ट उड़ान भर सकता है। और दोस्तों, अगर एक scalp Missile इसमें तैनात होता है तो नो डाउट rafale M एयरक्राफ्टों के जो रेंज है वो अधिक होगा। अब दोस्तों, यहाँ पे बात यह है कि भारत को स्कैल्प जैसे मिसाइलों का जरूरत क्यों है। तो दोस्तों, स्कैल्प मिसाइलों का जरूरत असल में चाइना के जहाज और चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियरों को डुबाने के लिए चाहिए। हालांकि दोस्तों, आप लोगों में से कई लोगों के मन में यह सवाल उठ सकता है कि भारत के पास तो ब्रह्मोस एयर लॉन्च Missile के रूप में दुनिया के सबसे खतरनाक तरीन Missile है और भारत इसे सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट कर चुका है, तो फिर भी भारत को स्कैल्प जैसे मिसाइलों का क्यों जरूरत है। तो दोस्तों, बेसिकली जो ब्रह्मोस एयर लॉन्च Missile है ये rafale M एयरक्राफ्टों में नहीं लग सकता। इवन ये राफेल एयरक्राफ्टों के एयरफोर्स वर्जन में भी नहीं लग सकता, क्योंकि ये काफी भारी भरकम Missile है और ये केवल मात्र इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एम के आई जैसे एयरक्राफ्टों में ही लग सकता है। ऐसे में सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्ट जो है ये ब्रह्मोस ए के साथ काफी ताकतवर तरीन है और डीप इंडियन ओशन के अंदर जाके चाइना के जहाजों को एक ही झटके में डुबा तो सकता है, लेकिन राफेल एयरक्राफ्टों के लिए अगर इसी तरीके का कोई हथियार को नहीं खरीदा जाता है तो राफेल एयरक्राफ्ट दुश्मन के जहाजों के सामने कमजोर रहेगा। फिलहाल दोस्तों, अगर देखा जाए तो भारत के पास एयर लॉन्च एंटीशिप Missile के रूप में जो छोटे Missile है वो है एग्जॉसेट Missile, जिसका रेंज उतना ज्यादा खास नहीं है। पर यहाँ पे जो scalp Missile है ये करीबन 500 किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है और काफी अधिक वॉरहेड से भी लैस होता है, जिससे कि इन मिसाइलों का इस्तेमाल अगर बड़े जहाजों के खिलाफ भी किया जाता है तब भी जहाजों को ये एक ही झटके में डुबा सकता है। और ऊपर से दोस्तों, इसका जो रेंज है ये एयरक्राफ्टों को भी एक स्टैंड ऑफ डिस्टेंस देगा, मतलब दुश्मन के एयर डिफेंस से दूर रहने में भी मदद करेगा। अब दोस्तों, चाइना जिस तरीके से इंडियन ओशन के अंदर अपने ताकत को लगातार बढ़ाते जा रहा है और जिस तरीके से अपने जहाजों को लगातार इंडियन ओशन के अंदर भेज रहा है, इससे इंडियन नेवी को भी खतरा है और इस खतरे को निपटाने के लिए भारत को सभी तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा। और शायद इसे देखते हुए ही rafale M एयरक्राफ्टों को भी खरीदा जा रहा है और rafale M के साथ इन हथियारों को भी खरीदा जा रहा है। दूसरी तरफ दोस्तों, चाइना अपने फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों को भी कैरियर के लिए बना रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक शायद जे थर्टी वन एयरक्राफ्टों को चाइना जल्द ही अपने एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर डिप्लॉय करे। और दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो इन एयरक्राफ्टों से लड़ने के लिए भारत के पास एक ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट होना चाहिए और दोस्तों rafale M यहाँ पे सबसे बेहतरीन ऑप्शन है। पर दोस्तों, यहाँ पे scalp Missile के द्वारा ब्लैक सी के अंदर जिस तरीके का कारनामा करके दिखाया गया है ये भारत के लिए और एक पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि जो Russian Submarine है उसी तरीके के डिजाइन का सबमरीन चाइना के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है और जो चाइना के सबमरीनों के बेड़े हैं इसे असल में रशियन सबमरीनों को कॉपी करके ही चाइना की तरफ से बनाया गया है। ऐसे में अगर ओरिजिनल सबमरीन मतलब रशियन सबमरीनों को यह scalp Missile डुबा सकता है तो चाइना के सबमरीनों को डुबाना तो इन मिसाइलों के लिए और आसान होगा।
दूसरी तरफ दोस्तों अगर SCALP मिसाइलों को देखा जाए तो बेसिकली ये जो Missile है ये 1994 में बनना शुरू हुआ, 2001 तक इसे बनाया गया और 2003 में इसे सर्विस में लाया गया। MBDA company जो कि यूरोप के एक मल्टीनेशनल कंपनी है और हथियारों का डेवलपमेंट करता है, वो इन मिसाइलों का डेवलपमेंट भी किया है और मिसाइलों का प्रोडक्शन भी करता है। रिपोर्ट के मुताबिक इन मिसाइलों को फिलहाल यूरोप के देश में फ्रांस, ग्रीस, इटली और यूनाइटेड किंगडम जहां पे इस्तेमाल कर रहा है, तो वहीं पे यूरोप के बाहर Egypt, India, Qatar, Saudi Arabia, Ukraine और यूनाइटेड अरब अमीरात इस्तेमाल कर रहा है। और दोस्तों अगर rafale M एयरक्राफ्टों के साथ इन मिसाइलों को भारत के द्वारा खरीदा जाता है तो भारत शायद फ्रांस के बाद दूसरा ऐसा देश होगा जो अपने कैरियर बेस एयरक्राफ्टों में इस तरीके के मिसाइलों का इस्तेमाल करेगा। और दोस्तों ये Missile इसीलिए भी खास है क्योंकि ये अब तक कई सारे लड़ाइयों का हिस्सा बन चुका है, जिनमें इराक का वॉर, साल 2011 का लीबिया के जो इन्वेजन है वो है अमेरिका के द्वारा, सीरिया के अंदर जो सिविल वॉर में हिस्सा लिया गया वो लड़ाई भी है, यमन का लड़ाई भी है और रशिया Ukraine का लड़ाई भी है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक ये जो SCALP Missile है ये काफी महंगा Missile है और एक एक Missile का कीमत करीबन 2.5 मिलियन डॉलर तक है। मतलब भारत के द्वारा इन मिसाइलों को खरीदने के लिए अच्छा खासा खर्चा करना पड़ेगा। पर अगर दोस्तों Missile के फीचर्स को देखा जाए तो ये इस खर्चे के सामने कुछ भी नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक एक एक SCALP Missile का वजन करीबन 1300 किलोग्राम है, जबकि इसका लंबाई करीबन 5.1 मीटर मतलब 16 फीट 9 इंच है। और दोस्तों ट्रेडिशनल Missile डिजाइन के जैसे ये जो Missile है गोलाकार नहीं है, बल्कि ये एक बॉक्स के आकार है, जिसके कारण इसका डायमीटर नहीं है बल्कि इसका चौड़ाई और इसका ऊंचाई है। और रिपोर्ट के मुताबिक इसका जो चौड़ाई है वो करीबन 630 मिलीमीटर मतलब करीबन 25 इंच और इसका ऊंचाई करीबन 480 मिलीमीटर मतलब 19 इंच है। दोस्तों इसमें क्रूज करने के लिए दो विंग भी है और इसके विंग स्पैन करीबन 3 मीटर मतलब 9 फीट 10 इंच के आसपास है। दोस्तों इन मिसाइलों के जो डिजाइन है यही इसका खास बात है, जिसके कारण ये जो Missile है ये अपने लो स्टेल्थ प्रोफाइल को फॉलो करते हुए दुश्मन के तरफ छुप के आगे बढ़ सकता है और दुश्मन के लिए इसे पकड़ पाना लगभग नामुमकिन होता है। और दोस्तों 1300 किलोग्राम वजन के इस Missile में करीबन 450 किलोग्राम के वॉरहेड रहता है। मतलब दोस्तों अगर Missile के वजन को देखा जाए तो ये ब्रह्मोस के मुकाबले में करीबन आधा है, लेकिन इसका वॉरहेड ब्रह्मोस के मुकाबले में करीब करीब 50% अधिक है। मतलब इसका जो इंपैक्ट होगा वो जहाज के ऊपर काफी खतरनाक होगा। ऊपर से दोस्तों इसके जो रेंज है वो भी करीबन 550 किलोमीटर है और इस रेंज को बरकरार कर रखने के लिए इसमें TRI 6030 turbojet engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसका क्षमता करीबन 5.4 किलोन्यूटन है। दोस्तों इस इंजन के सहारे ये जो Missile है ये सुपरसोनिक रफ्तार से थोड़ा ही कम रफ्तार में मतलब मार्क 0.95 के रफ्तार में आगे बढ़ सकता है। दोस्तों Missile को पिन पॉइंट एक्यूरेट बनाने के लिए इसमें GPS, internal navigation system, infrared imaging system और टारप्रोम जैसे सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है। और फिलहाल इन मिसाइलों का इस्तेमाल मिराज 2000, राफेल, सुखोई 24, टॉर्नेडो और टाइफून जैसे एयरक्राफ्टों में हो रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा ऐसे मिसाइलों को खरीदने पर किस तरीके से चाइना और रशिया के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।